तो आज किस वीडिमे में आप लोगों कि साँ चार dai si 5y तिप कारने ओड आप सुप्पेशल्य वीडियो आप लोगों के लिए प्लीज इस वीडियो को कम्प्लीट देखे और अगर आप भी कर रहे हैं तो आप इन चीज़ों को न किजएगा जो के मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाला हूँ वो चीज़े आपने नहीं करनी और क्या करना है वो भी मैं आपको वीडियो में बताऊंगा क्या करना है ड क्या नहीं करना है वो तो आपको पता चाली जाएगा लेकिन उससे पहले आको इस वीडियो को कंपलीट वाज करना है कमाल है यार राइम हो गया अ今 स्लाम लेकम में आप लोगों चार वाम कर Kr ऑफ सबले और आपके्षाव टार करेंगी और आप आप नियु नियु फाइवर के पर करिया स्राट करते हैं या जो अभी तक अपना फर्स्ट ओडर डूडने में लगे हमें उनको नहीं मिल रहा है तो यह कुछ चार चीज़े अभी आज इस वीडियो में डिसकस करने वाला हूँ अगर आप लोग इन चीज़ों को फोलो करते हैं तो इन्शाला अगर बाकियों को अफाका हुआ है तो सर आपको भी अफाका होगा लेकिन अगर आपको फाक नहीं पर कोई मसला नहीं आपने daily मेरे पास आना आ है मेरे चैनल पर आकर daily videos watch करनी और तीन दिन के बाद मैं आपको अस्रे टिप बताऊँगा जैसा के नॉर्मेरी बॉक्टर करती है इन्शाला यह जो वीडियो मैं आपको बता रहा हूँ जो चिप्स मैं आपको बताने वालों इसे आपको काफी ज़दा फाइदा होगा और इसी चैनल से सीख के अलहमदुलिला उनकी गिक्स भी रैंकी उन्होंने ओर्रस बिली और मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट पी करूँगा कि प्लीज इस वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजेगा जिन लोगों को भी ओर्रस मिले जो भी आप लोगों के लेवल्स है ताक इसका मतलब उनका टाइटल पर्फेक्ट है उनकी डिस्क्रिप्शन उनकी इमेज उनकी हर चीज़ पर्फेक्ट है तब ही तो उनकी रैंक कर रही है जी बिल्कुल यहां तक आपकी लोगिक बिल्कुल ठीक है तो क्या मैं ऐसा नहीं कर सकता कि चुपकर कि इन्हीं का इस पैसलिए आप बर्गर बना रहें ठीक है रगधर बच्चों के लिए बर्गर बनाते हैं अब आप कहते हैं कि यार मैकडॉनलंस पर बड़ी वाम जाती है उनका बर्गर बड़ा मशूर है तो क्यों ना मैं बहोता है ठो नहीं इन्हीं अपने शोप का नाम अगर मैकड क आप हैं जी हां उन्हें पता है क्लाइंट को नजर आता है इसी तरह उन्हें अच्छे से पता कि यार यह एक एक नियू सेलर है और दूसरी फाइवर के अलगोरित्म को भी पता है कि यह क्या कर रहा है मतलब घर किसी को नजर आ जएगा कि यह इसने डेटा चेप के और अगर आप इस तरह किसी का डिरेक्ट डेटा कोपी-पेस कर भी लेते तो यह इस तरह आपको रैंकिंग नहीं मिलती अगर आप फाइवर अस्यों करना चाहते तो सबसे पहला सबसे इंपॉर्डन पार है कि आप अपने लिहाज से एक लो कंपेडिटिव लेकिन इन डिमांड कीव पर तो नहीं रिपीट कर सकता तो वह सारी चीज़े मैंने आपको वहाँ पर अपने फ्री कोर्स के अंदर सिखा हुए है आप वहाँ पर जाएं उससे सीखें इंशाला आपको बहुत फाइदा होगा तो फाइवर के बाद दूसरी चीज़ा हाती है कि भाई फाइवर के करते हैं हम तो ओनलाइन रहते हैं मैंने अप्लिकेशन भी डाउनलोड करके रहते हैं लेकिन मैं आपको बता दू इससे कोई फाइदा नहीं होगा ओनलाइन जाने में सबसे पहली चीज़ सो कोशिश किया करें कि आप डेक्स्टोप पर या लैप्टोप पर तो ज्यादा से आपकी नौट कर रहा होता है वह डिटेक्ट कर लेता कि भाई यह बंदा कोई अक्टिविटी परफॉर्म नहीं कर रहा है यह कुछ नहीं कर रहा है जिसका अब ही तक वैसे कब जो लैन्टोप से ओप से उट और इस तरह बैठे लिकिन साथ कुछ ना कुछ activity करते रहे अब यहां पर एक और चीज आती वह आती कि कुछ क्रोम की एक्सेंशन जो के पहले मैं भी रिकमेंड करता था मैं रिकमेंड करता था उस वक्त उससे क्या होता है कि आपका पेज आप रिफ्रेश कर सकते हैं बट उसकी वजह से अब जो फाइबर यार हर वेबसेट अपने आपको इवल्व करती है बिजनस अपने आपको इंपरूव करने की कोशिश करता है सो अब वो एक्सेंशन काम जरूर करती है लेकिन अब रिस्क जो है आपकी परफाइल उड़ने का वह ज्यादा हो चुका क्योंकि अगर वो डिटेक्ट होती है पहले नहीं होती थी कि मतलब टाइमर आप थोड़ा ज्यादा लगा दो आगे पिछे कर दो ठीक है आदे गंटे बाद टाइमर चेंज कर दे तो चल जाता था सी काफिया तक मैं भी करता रहूँ अब उनका अलगरित्म काफिया तक फास हो चुक है वो बड़ा इजी ली डिटेक्ट रह लेते कि यार इसने कोई ऐसी एक्षंचें जूज की तो मैं आपको यही रिकमेंट करूंगा कर देखिया अकर आपने काम करना वाकिया अपने काम से सीरिस है तो भाई खुद बैठे और उसको सेर्च करें और आगे मैं बताता हो कि जितनी टाइम आपने ओन लाइन रहना आप उस द दिस्क्रिप्शन या तो किसी की कोपी पेस्ट चेपी होती है तो बाहर को भी समझ आ रही होती यार अभी तो मैंने चार गिक्स ओपन की सब में सेम पैटरन हर वर्ड तो वर्ड इसने सेम लिखा हुआ एक तो यह बैड इंपेक्ट जाता है आप अपने डिस्क्रिप्शन थोड़ी मेहनत करो बताओ भाई मैं यह काम करता है अगर नहीं तो अपने किसी दोस्की लेलो किसी को पैसे दे दो लेकिन अपनी कस्टमाइज डिस्क्रिप्शन आप वहां पर लिखो ताके लगे कि यह आपकी ही सर्वीस है तब ही आपके क्लिक्स के बाद लोग आपको मै मैसेजिस के बाद काम आता है आपके डिलिंग का कि आप उसको किस तर डील करते है और वो प्रजेक्ट आपको मिलता है कि नहीं लेकिन एकलिस यार मैसेजिस तो लोग आपको पहले करे उसके बाद ही आप डील करोगे तो क्लिक्स आ रहे हैं मैसेजिस नहीं आ रहे हैं आप अपने description को अच्छे से update करें pricing वगारा check करें यार किसी से बिल्कुल हाई तो नहीं रख दी है बिल्कुल ही low तो नहीं रख दी market के लिहाँ से तो यह सारे factors मैंने वैसे अपने Fiverr को समें describe कि होए है अब वो देखिए का आपको यह सारी चीज इंशाला clear हो जाएगी अब number four पर यहां पर बात आती है जी use social media platforms to get orders ठीक है जैसे के मैंने आपको पहले थोड़ी दे पहले पहले बताया कि अगर आप जब Fiverr पर online है तो आप जाहिर है उस ते इंबर पे थोड़ी थोड़ी दी बार refresh या कुछ ना कुछ activity तो करते ही रहेंगे लेकिन वो time आपका link मैंने दिया हुआ है वो course आप देख लें इंशाला आप अगर फाइवर पर अफवक पर नहीं भी orders मेरें आपको social media से और दूसरी website से orders कैसे लेनी है वो मैंने best techniques आपके साथ share किये कुछ templates भी share किने free of course है आप जाकर उसमें उस course को करे YouTube पर यह और आप वहां से सीखें अब बंदे को वह चीज समझ नहीं आती सो लोग क्या करते हो कहते है इतना खफने से बैतर है कि चुप करके Facebook पर जाओ काम करो पैसे दो बात कतब एक तो ससी भी service मिल जाती है प्लस को tax वकर नहीं देना पड़ता तो खैर इतना ज्यादा logics में आप ना कुसे आप अभी beginner है अग उसके अंदर आप ये भी कर सकते हैं 50% आप upfront payment ले लो 50% काम होने के बाद अपना scene सेट रखो कि कोई आपके साथ fraud ना करके चलाजे हाँ लालच ना करें कि 2000 देदो आपने सिर्फ 2000 रुपे जमा कराने हो जो मिल जेगी बड़ा सान काम है दुनिया बदल जेगी दुनिया नह आपने नहीं करने तो खेर या यह थी आज की वीडियो के लिए यह कुछ चार्ज दीजे और भी बहुत सारी टिप्स है जो कि वक्तन फर वक्तन में अपने इस चैनल पर शेयर करता रहता है तो चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करो वीडियो अ प्रेस